Hello guys welcome to DK Maths education तो इस वीडियो में मैं fractions चैप्टर का एक्सरसाइज 7.3 का part 2 करवाने वाला हूँ, जिसमें मैं सिक्स क्वेश्चन से लेके नाइन्थ क्वेश्चन तक करवाने वाला हूँ। तो बढ़ते हैं हम लोग सिक्स क्वेश्चन की तरफ। तो सिक्स क्वेश्चन है कि check whether the given fractions are equivalent. तो यहाँ पे हम लोग को चेक करना है कि यहाँ पे जो दो fractions दिए है, एक फाइव बाई नाइन एक थर्टी बाई फिफ्टी फोर, ये इक्वलेंट है कि नहीं। तो यहाँ पे इक्वलेंट चेक करने के लिए हम लोग इसको क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यूज़ करेंगे। अगर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के बाद दोनों साइड का अगर जो प्रोडक्ट रहता है वो अगर सेम आता है तो मतलब ये इक्वलेंट है, अगर अलग अलग आता है इक्वल नहीं आता तो वो इक्वलेंट नहीं है। और जो मैंने एच सी एफ वाला एक मेथड बताया था, वो जो मेथड है वो सिंपलेस्ट फॉर्म के लिए यूज़ हुआ जाता है। तो हम लोग यहाँ पे इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सबसे पहले मैं फाइव को फिफ्टी फोर से इंटू करूँगा, इक्वल टू में डाल के थर्टी को नाइन से मल्टीप्लाई करूँगा। तो जो भी इसका प्रोडक्ट आएगा, दोनों का प्रोडक्ट वो इक्वल हुआ तो मतलब ये इक्वलेंट है, अगर नहीं हुआ तो नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग फिफ्टी फोर को फाइव से इंटू करेंगे, तो फाइव ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सेवन, तो इसका तो आंसर आ रहा है हम लोग का टू सेवेंटी। अब देखते हैं इक्वल में इसका आंसर क्या आता है। तो हम लोग थर्टी को नाइन से इंटू करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि दोनों साइड जो आंसर है हम लोग का टू सेवेंटी टू सेवेंटी आया है, मतलब इक्वल है। तो इससे हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो दो fractions है वो इक्वलेंट है, बस ये बड़े फॉर्म में लिखा गया है, छोटे फॉर्म में लिखा गया है। फाइव बाई नाइन जो है वो थर्टी बाई फिफ्टी फोर के इक्वल है। तो बढ़ते हम लोग बी पार्ट की तरफ। तो यहाँ पे मैंने बी और सी पार्ट जो है मैंने सॉल्व करके रखा है, तो अभी मैं समझाता हूँ कि मैंने कैसे किया। तो वही क्रिस क्रॉस इसको पहले मल्टीप्लाई किया, थ्री को फिफ्टी से किया, ट्वेल्व को टेन से इंटू किया, फिर आया आंसर हम लोग का वन फिफ्टी और वन ट्वेंटी जो है नॉट इक्वल, तो मैंने लिख दिया नॉट इक्वलेंट। इसमें सी पार्ट में भी सेम किया, क्रिस क्रॉस इंटू कर दिया, फिर उसके बाद देखा तो इसका आंसर है सेवेंटी सेवन, इसका है फिफ्टीन, तो ये भी है नॉट इक्वलेंट। आप चाहे तो एच सी एफ वाला भी मेथड कर सकते हैं, वो भी गलत नहीं है। तो हम लोग बढ़ते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। तो अगले क्वेश्चन में बढ़ने से पहले आप लोग को मैं एक बार वो एच सी एफ वाला मेथड कैसे करने सिखा रहा हूँ। ये अगर आप लोग को कौन सा मेथड यूज़ करना हो आप लोग पे डिपेंड है। पहला मेथड मैं ज़्यादा अच्छा प्रेफर करूँगा वो मेथड यूज़ करने में, पर ये मेथड भी ठीक ही है। तो यहाँ पे एच सी एफ वाला मेथड यूज़ कैसे करना, तो एच सी एफ वाला मेथड कैसे यूज़ करना है, तो उसके लिए हम लोग को सबसे पहले जो भी हम लोग का जो दो fraction दिया गया है हम लोग को, उसको एकदम छोटे छोटे फॉर्म में लाना है, एकदम छोटे फॉर्म में। जैसे अभी फाइव बाई नाइन जो है एकदम सिंपलेस्ट फॉर्म में, एकदम शॉर्टेस्ट फॉर्म में, उससे अगर हम लोग और छोटा इसको बनाने जाए तो नहीं होगा।
पर थर्टी बाई फिफ्टी फोर जो है वो अभी भी स्मॉलेस्ट फॉर्म में नहीं है, क्योंकि अगर आप इसका अगर एच सी एफ निकालोगे और इसी से डिवाइड करोगे तो नहीं होगा। पर थर्टी और बाई फिफ्टी फोर का अगर आप एच सी एफ निकाल के उसको उससे डिवाइड करें तो हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, सबसे पहले उसका सारे फैक्टर्स लिखे, फिर उसमें से कॉमन फैक्टर्स निकाला, सी एफ निकाला, फिर उसके बाद एच सी एफ उसमें हाईएस्ट था सिक्स, फिर सिक्स को इन दोनों टर्म से डिवाइड कर दिया। डिवाइड करने के बाद हम लोग का आंसर आया five by nine. Five by nine जो है वो इसके इक्वल है, मतलब जो थर्टी बाई फिफ्टी फोर है उसको हम लोग फाइव बाई नाइन भी लिख सकते हैं। तो मतलब five by nine thirty by fifty four, फिर फाइव बाई नाइन हम लोग ये जो थर्टी बाई फिफ्टी फोर है इसको फाइव बाई नाइन से रिप्लेस कर देंगे तो इधर भी फाइव बाई नाइन आ जाएगा, तो मतलब ये इक्वल हो जाएगा। तो इससे हम लोग को पता चल जाता है कि ये जो फर्स्ट हम लोग का ए पार्ट जो था वो जो है इक्वलेंट है, पर अगर हम लोग ये बाकी के दो पार्ट नॉट इक्वलेंट आया है तो अगर हम उसमें ये एच एफ वाला मेथड कर, यूज़ करेंगे तो उसमें भी नॉट इक्वलेंट ही आएगा। तो हम लोग बढ़ते हैं सेवन्थ क्वेश्चन की तरफ। तो हम लोग का सेवन्थ क्वेश्चन है कि reduce the following fraction to simplest form. तो हम लोग को ये जो fraction है इसको एकदम सिंपलेस्ट फॉर्म में लाना है। तो हम लोग को सिंपलेस्ट फॉर्म में इसको अगर लाना है तो हम लोग को इसे इन दोनों नंबर को एक ऐसे नंबर से डिवाइड करना चाहिए जो इन दोनों को डिवाइड कर दे और एकदम छोटे फॉर्म में ला दे, पर वो नंबर दोनों से डिवाइड होना चाहिए। ऐसा नहीं है, ऐसा है तो मैं 48 को 48 से डिवाइड कर दूंगा तो 1 हो जाएगा, पर 48 थोड़ी 60 से डिवाइड होगा। हम लोग को एक ऐसा नंबर ढूंढना है जो दोनों से डिवाइड हो। तो उसके लिए हम लोग इस एच सी एफ यूज़ करेंगे। एच सी एफ में क्या होगा, हम लोग इसके फैक्टर्स निकालेंगे। फैक्टर्स वो नंबर्स होते हैं जो दोनों नंबर से डिवाइड होते हैं। 48 का फैक्टर, 60 का फैक्टर, हम लोग ये दोनों नंबर का पहले फैक्टर्स निकालेंगे, फिर कॉमन फैक्टर्स ढूंढेंगे। फिर कॉमन फैक्टर ढूंढने के बाद उसका एच सी एफ हाईएस्ट वाला कॉमन फैक्टर ढूंढेंगे, वो दोनों जो रहेंगे वो दोनों नंबर से डिवाइड हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आप लोग को जैसा बताया था वैसा ही सॉल्व करके दिखा दिया है। पहले मैंने इन दोनों का फैक्टर्स निकाला, फिर फैक्टर निकाल के बाद कॉमन फैक्टर छांटना चालू किया। उसके बाद मैंने इसमें से हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब ये जो कॉमन फैक्टर था उसमें से हाईएस्ट कौन सा है वो था ट्वेल्व, तो ट्वेल्व को मैंने लिख दिया। फिर ट्वेल्व को मैंने इन दोनों नंबर से डिवाइड किया, क्योंकि ट्वेल्व एक ऐसा नंबर है जो दोनों से डिवाइड होगा और दोनों को डिवाइड करने के बाद उसको दोनों नंबर को एक ऐसे छोटे फॉर्म में लाएगा जिससे छोटा फॉर्म और कोई नहीं है। फोर बाय फाइव को आप लोग और छोटे फॉर्म में नहीं लिख सकते। तो यहाँ पे जो उन लोग ने सिंपलेस्ट फॉर्म बोला था वो है फोर बाय फाइव। तो ऐसे मैं बाकी पार्ट्स भी करके दिखाऊंगा। तो बढ़ते हम लोग के बाकी पार्ट की तरफ। तो यहाँ पे मैंने बी और सी पार्ट को सॉल्व किया है, तभी मैं बताऊंगा कि कैसे मैंने इसे सॉल्व किया। तो सबसे पहले बी पार्ट में उसका मैंने सबसे पहले कॉम फैक्टर्स लिखा, कॉमन फैक्टर नहीं, सबसे पहले मैंने दोनों नंबर का फैक्टर्स लिखा। फिर वही सेम सी पार्ट में भी 84 और 96 का भी फैक्टर्स ही लिखा। फैक्टर्स आप लोग को आता है कैसे निकालना है, तो वही मैं वही तरीके से मैंने भी फैक्टर्स निकाल दिया। तो उसके बाद इसमें से कॉमन ढूंढना है, फिर कॉमन फैक्टर लिख देना है। यहाँ पे तीन नंबर कॉमन है, इधर भी कुछ नंबर कॉमन है। फिर इसमें से हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ढूंढना है जो है एच सी एफ। तो यहाँ पे थर्टी मिल गया, यहाँ पे फोर्टीन मिल गया। तो यहाँ पे दोनों को ये जो fraction है उन दोनों नंबर से डिवाइड करना है, fraction के जो दोनों नंबर है उससे डिवाइड करना है। तो यहाँ पे मैंने सेम इधर इधर डिवाइड कर दिया, तो हम लोग को सिंपलेस्ट फॉर्म जो है fraction का वो मिल गया। इधर फाइव बाई टू, इधर सिक्स बाई सेवन। ये ऐसे नंबर है जो और छोटे नहीं होंगे। तो यहाँ पे इसका आंसर फाइव बाई टू, इसका है सिक्स बाई सेवन। तो बढ़ते हैं हम लोग के लास्ट के दो पार्ट की तरफ। तो यहाँ पे मैंने लास्ट के दो पार्ट भी लिख चुके हैं। तो यहाँ पे सेम पहले जैसे ही मैंने किया है, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग को फैक्टर्स निकाले, तो यहाँ पे मैंने इधर भी फैक्टर्स निकाल दिया, इधर भी फैक्टर निकाल दिया। फिर इसमें से कॉमन ढूंढना है जो है वन टू फोर, इसमें है वन एंड सेवन। तो कॉमन ढूँढने के बाद हम लोग को उसमें से हाईएस्ट वाला लिखना है कॉमन फैक्टर में जो हाईएस्ट है। इसमें है फोर हाईएस्ट, इसमें है सेवन है हाईएस्ट। तो यहाँ पे फोर और सेवन लिख दिया। उसके बाद ये दोनों नंबर को डिवाइड करना है हम लोग के fraction से। तो इसमें डिवाइड करने के बाद हम लोग का आंसर आ रहा है थ्री बाई थर्टीन। इसको अगर हम लोग सेवन सेवन से डिवाइड करेंगे तो हम लोग का आंसर आ रहा है वन बाय फोर। तो बढ़ते एट्थ क्वेश्चन की तरफ। तो हम लोग का एट्थ क्वेश्चन है कि Ramesh had twenty pencils, Sheelu had fifty pencils and Jamal had eighty pencils. After four months Ramesh used up ten pencil, Sheelu used up twenty five pencil and Jamal had used up forty pencils. What fraction did each use up? Check if each has used up an equal fraction of their pencil. तो इस क्वेश्चन का मीनिंग जान लेते। तो रमेश एक लड़का था जिसके पास ट्वेंटी पेंसिल्स है, शीलू के पास था फिफ्टी पेंसिल्स और जमाल के पास था एट्टी पेंसिल्स। तो इसके बाद उन लोग का आफ्टर फोर मंथ्स के बाद रमेश ने अभी तक टेन पेंसिल्स यूज़ कर चुका था, शीलू ने ट्वेंटी फाइव पेंसिल्स अभी तक उसके टोटल पेंसिल में यूज़ कर चुका था और जमाल ने फोर्टी पेंसिल्स यूज़ कर चुका था। फिर वो लोग पूछ रहे इस सब का हम लोग को सबसे पहले तो fraction निकालना, what fraction did each use up, क्या fraction उन लोग ने यूज़ किया अपने टोटल पेंसिल और यूज पेंसिल का। फिर वो लोग ये भी पूछ रहे कि हम लोग को ये भी चेक करना है कि वो जो fraction है वो इक्वल है कि नहीं इन सब का, रमेश, जमाल और शीलू का। तो सबसे पहले हम लोग टोटल पेंसिल लिख लेंगे रमेश का, फिर उसने जितना यूज़ किया पेंसिल वो लिख लेंगे। तो यहाँ पे मैंने टोटल पेंसिल और यूज़ पेंसिल लिख दिया रमेश का ट्वेंटी, उसने टोटल था उसके पास ट्वेंटी पेंसिल और यूज्ड उसने टेन यूज़ कर चुका था पेंसिल। फिर इसका fraction होगा टेन बाई ट्वेंटी।
क्योंकि उसका जो यूज़ पेंसिल था हम लोग वो लिखेंगे टेन ट्वेंटी में उसने टेन यूज़ किया था तो इसके लिए fraction होगा टेन बाई ट्वेंटी। फिर उसके बाद हम लोग इसको एकदम छोटे फॉर्म में लाएँगे। हम लोग तीनों जो fraction हम लोग का रहेगा, रमेश, जमाल और शीलू का, इन तीनों के fraction को हम लोग एकदम छोटे फॉर्म में लाएँगे। अगर इन तीनों का जो छोटा फॉर्म रहेगा, अगर वो मैच कर जाता है तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो तीनों लोग हैं इनका जो fraction है यूज़ करने का सेम है। तो सबसे पहले वही हम लोग स्मॉलेस्ट फॉर्म में लाएंगे। इसके लिए हम लोग को एच सी एफ निकालना पड़ेगा। तो मैंने इन दोनों का फैक्टर निकाला टेन और ट्वेंटी का, फिर कॉमन फैक्टर निकाला। उसके बाद हमने इसमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो टेन वो निकाल दिया। इसके बाद हम लोग ने हाईएस्ट कॉमन फैक्टर से इन दोनों नंबर को डिवाइड कर दिया, जो तो हम लोग का fraction जो आया वो है वन बाई टू। तो अभी मैं ये पूरा मिटा के जमाल और शीलू का भी लिख दूंगा fraction. तो यहाँ पे मैंने शीलू और जमाल का भी fraction जो है वो लिख लिया है। तो सबसे पहले हम लोग का टोटल पेंसिल और यूज पेंसिल हम लोग लिखेंगे। तो शीलू का था फिफ्टी और यूज पेंसिल था ट्वेंटी फाइव, इसमें जमाल का था एट्टी और उसने यूज़ किया था फोर्टी। तो fraction वाइज इधर ट्वेंटी फाइव बाई फिफ्टी, इधर था फोर्टी बाई एट्टी। तो फिर उसके बाद हम लोग सबसे पहले हम लोग फैक्टर्स लिखेंगे, दोनों के लिख दिया फैक्टर्स। फैक्टर्स लिखने के बाद कॉमन फैक्टर्स लिखेंगे। कॉमन फैक्टर्स भी लिखने के बाद इसमें से हाईएस्ट लिखेंगे। तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हाईएस्ट मिला, इधर फोर्टी जो था वो हाईएस्ट मिला। तो उसके बाद हम लोग एच सी एफ को fraction से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे अगर हमने डिवाइड किया तो हम लोग का आंसर है वन बाई टू, यहाँ पे भी डिवाइड किया तो हम लोग का आंसर है वन बाई टू। तो पिछले बार जो हम लोग का जो रमेश था उसका भी आंसर आया था वन बाई टू। तो इसमें हम लोग को रमेश, शीलू, जमाल तीनों का जो स्मॉलेस्ट fraction आया हम लोग का, वो तीनों जो था one by two, one by two, one by two था, मतलब वो जो fraction आया था वो तीनों सेम था। तो इससे हम लोग कह सकते हैं कि ये जो लोग, ये लोग जो यूज़ कर रहे हैं वो लोग, ये जो पेंसिल है वो इक्वल fraction में तीनों लोग रमेश, शीलू और जमाल यूज़ कर रहे हैं। तो हम लोग को यही लाइन नीचे एकदम लिख देनी है कि yes each has used up an equal fraction of their pencil. तो हम लोग ये लाइन लिख देंगे तो हम लोग का जो आंसर है कंप्लीट हो जाएगा। तो हम लोग बढ़ते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हम लोग का जो नाइन्थ क्वेश्चन है वो है कि match the equivalent fractions and write another two more for each. तो यहाँ पे हम लोग को इक्वलेंट fractions को मैच करना है। तो यहाँ पे हम लोग को फर्स्ट कॉलम में कुछ fractions दिए गए थे और हम लोग को सेकंड कॉलम में उसके इक्वलेंट fraction दिए थे, पर वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। तो हम लोग को उसे मैच करना है। तो मैच करने के लिए हम लोग को ये जो फर्स्ट कॉलम के जो नंबर है इसको शॉर्टेस्ट फॉर्म में लाना पड़ेगा, क्योंकि जो सेकंड कॉलम में नंबर लिखे हैं वो इन नंबर के शॉर्टेस्ट फॉर्म में थे। तो मैंने इसके लिए इन पांचों जो नंबर fractions है इनका मैंने शॉर्टेस्ट फॉर्म लाया है। उसके लिए मैंने सबसे पहले एच सी एफ निकाला। आप लोग को पता है एच सी एफ निकालना पड़ता है, तो वो एच सी एफ मैंने कैसे निकाला वो आप लोग को आता है, तो करके मैंने वो टाइम वेस्ट नहीं किया, खुद से निकाल के यहाँ पे डायरेक्ट जो जो एच सी एफ वो लिख दिया, जिससे आप लोग का टाइम बच जाएगा। तो यहाँ पे मैंने सबका एच सी एफ लिखने के बाद एच सी एफ वाले नंबर से सारे नंबर fractions को डिवाइड कर दिया। डिवाइड करने के बाद जो नंबर आया उस सीधे सीधे उनको मैच कर दिया।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सब एच सी एफ को मैंने डिवाइड किया दोनों नंबर से, तो यहाँ पे हम लोग को जो शॉर्टेस्ट फॉर्म है वो मिल चुका है। यहाँ पे फाइव बाई एट है, यहाँ पे नाइन बाई टेन, यहाँ पे टू बाई थ्री, यहाँ पे वन बाई टू, यहाँ पे टू बाई फाइव। ये इसके लिए करना पड़ रहा है क्योंकि हम लोग को मैच करना है उधर। तो यहाँ पे अभी हम लोग इस नंबर्स को इनके शॉर्टेस्ट फॉर्म के fraction से मैच करेंगे। तो यहाँ पे ये जो ये लिखा है मैंने, ये इसको मैं मिटाऊंगा नहीं, यहाँ पे मैं दूसरा एक पेज यूज़ करूँगा मैच करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक पेज में सब मैच करके लिखा है, तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो 250 बाई 400 को हम लोग को फाइव बाई एट से मैच करना है। तो यहाँ पे हम लोग देखें 250 बाई 400, तो फाइव बाई एट जो था वो था डी ऑप्शन। तो हम लोग ने two by fifty by four hundred को फाइव बाई एट से मैच कर दिया। फिर उसके बाद हम लोग ने six sixty by ninety, sorry one eighty by two hundred को नाइन बाई टेन से मैच करना था, तो हमने one by eighty by two hundred को नाइन बाई टेन से मैच कर दिया, जो था ई ऑप्शन। फिर उसके बाद थर्ड वाले को हम लोग को टू बाई थ्री से मैच करना था, तो थर्ड वाला है six sixty by nine nine ninety, तो हमने इसको टू बाई थ्री से मैच कर दिया। फिर फोर्थ हम लोग का one eighty by three sixty, इसको हमने वन बाई टू से मैच किया। फिर लास्ट हम लोग का two twenty by five fifty, इसको हम लोग ने बी वाले ऑप्शन से मैच किया, जो था टू बाई फाइव। तो हम लोग ने ऐसा मैच किया। तो आप अगर आप लोग को चाहिए तो वीडियो को रोक के इसको नोट कर सकते हैं, आप मैं इसे स्टेबल रखूँगा। फिर उसके बाद आप लोग को ये भी नोट करना पड़ेगा, ये भी बहुत ज़रूरी है। और आप लोग को एच सी एफ भी निकालना पड़ेगा, जो मैंने नहीं निकाला है। तो यहाँ पे हम लोग के जो सारे क्वेश्चन थे वो ख़त्म हो चुके हैं, पर इस क्वेश्चन में हम लोग को बोला गया है कि write another two more for each. तो हम लोग को ऐसे इक्वलेंट fraction और दो दो लिखना है इनके अलावा, तो वो भी हम लोग अभी लिखेंगे। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पार्ट का यहाँ पे मैंने दो जो हम लोग को एक्स्ट्रा लिखना था इक्वलेंट fraction, वो यहाँ पे मैंने लिखा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, हम हम लोग ने जो मैच किया था उसको साथ साथ में लिख दिया। उसके बाद जो हम लोग का इक्वलेंट fraction हम लोग को इस fractions का मिला था, जैसे हम लोग को first two fifty by four hundred का जो इक्वलेंट fraction मिला था वो था फाइव बाई एट। तो फाइव बाई एट को सबसे पहले मैंने टू से इंटू किया, फिर थ्री से इंटू किया। तो इससे क्या हो गया, हम लोग को उसके जैसा ही एक और एक fraction मिल गया। जैसे दो करने थे तो मैंने पहले एक बार इंटू टू किया, तो अभी वापस से इंटू टू नहीं कर सकते क्योंकि सेम मिल जाएगा। करके इंटू थ्री किया, फिर इंटू अगर तीन पूछा जाता तो इंटू फोर भी करते थे हम लोग, जिससे हम लोग को इसके जैसा हम लोग को इक्वलेंट fraction मिलता जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले इन दोनों नंबर को टू से इंटू किया तो ये नंबर कोई बड़ा नहीं हो जाएगा, ये वही नंबर रहेगा। अगर आप लोग इसे टू टू से डिवाइड करोगे तो ये वही नंबर बन जाएगा। तो अगर आप लोग इसे थ्री थ्री से डिवाइड करोगे तो ये ऐसा ही नंबर बन जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग ने सेम किया, इधर भी हम लोग ने टू टू से इंटू किया, यहाँ पे थ्री थ्री से इंटू किया, यहाँ पे भी टू टू से इंटू किया, यहाँ पे भी थ्री थ्री से इंटू किया। तो यहाँ पे हम लोग को टेन बाई सिक्सटीन मिला, फिफ्टीन बाई ट्वेंटी फोर मिल गया दो fraction. यहाँ पे eighteen by twenty, twenty seven by thirty, यहाँ पे दो fraction मिल गया, यहाँ पे फोर बाई सिक्स, यहाँ पे सिक्स बाई नाइन मिल गया। तो बढ़ते हम लोग के लास्ट के दो पार्ट की तरफ।
तो यहाँ पे हम लोग के जो दो लास्ट पार्ट बचे थे फोर्थ और फिफ्थ, तो उसका भी मैंने यहाँ पे टू टू से और थ्री थ्री से इंटू करके जो fraction से एक्स्ट्रा दो निकालने थे वो निकाल दिए। यहाँ पे वन बाई टू जो था इसका इक्वलेंट fraction जो था मैच करके हम लोग को मिला था, इसका टू बाई फाइव मिला था, इसका वन बाई टू मिला था। तो हमने इन दोनों छोटे fraction को यहाँ पे टू टू से और थ्री थ्री से इंटू करके इसके जैसा और एक इक्वलेंट fraction बना दिया। तो यहाँ पे भी हम लोग को मिला टू बाई फोर और थ्री बाई सिक्स, इधर मिला फोर बाई टेन और सिक्स बाई फिफ्टीन। तो यहाँ पे हम लोग के जो सारे क्वेश्चन थे ख़त्म हो चुके और part 2 का यहाँ पे दी एंड हो जाता है। तो अगर आप लोग को मेरे वीडियो से कुछ नॉलेज मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त लोग के साथ इस वीडियो को शेयर करें, और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे। और अगर आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड कुछ डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें। और अभी तक आपने अगर बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो कर दीजिए, जिससे आप लोग को मेरे वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।